चलिए जवान मैसेज कीजिए। देखिए यहाँ पर <clears throat> देखिए नंबर एक क्वेश्चन की है, सूची एक, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। अब यहां हम मिलाएंगे कि अष्टांग हृदय यानी अष्टांग संग्रह का संबंध किससे है? आयुर्विज्ञान से है। दस रूपक का संबंध किससे? नाट्य कला से है। लीलावती का संबंध किससे है? गणित से है। और महा महाभाष्य, इसको पढ़िए, महाभाष्य, इसको पढ़ना है महाभाष्य। महाभाष्य का संबंध किससे है? तो व्याकरण से है। अब मिलाइए कौन सा आता है, तो ए का क्या है? चार, बी का क्या आएगा? वन, सी का क्या आएगा? तीन, डी का क्या आएगा? और डी का आएगा दो। इसका सही आंसर होगा बी। अब यहां हम क्या देखेंगे कि अष्टांग हृदय, यहां पर अष्टांग हृदय की रचना किसने किया था? अष्टांग हृदय की रचना वाग्भट ने किया था। किसने किया था? तो वाग्भट, बाणभट्ट नहीं, वाग्भट ने अष्टांग हृदय की रचना की थी। दस रूपक की रचना कौन किया था? धनंजय ने। धनंजय ने दस रूपक जैसी पुस्तक की रचना की थी। और लीलावती जैसी पुस्तक की रचना कौन किया था? भास्कर, भास्कर द्वितीय ने। और पतंजलि ने, पतंजलि की बात करते तो हम देखते क्या हैं यहाँ पर, और हम देखते हैं कि पाणिनि की रचना अष्टाध्यायी व्याकरण की सबसे प्राचीन पुस्तक मानी जाती है। और पतंजलि इस पर क्या लिखा था? भाष्य। आइए यहाँ पर महाकाव्य, तो व्याकरण, तो पाणिनि की रचना, पाणिनि की रचना अष्टाध्यायी, अष्टाध्यायी व्याकरण की सबसे प्राचीन पुस्तक मानी जाती है। पाणिनि की रचना अष्टाध्यायी व्याकरण की सबसे प्राचीन पुस्तक मानी जाती है। यहाँ पर दो तीन तरह से प्रश्न को ध्यान रखना है। पूछेगा कि अष्टांग हृदय जैसी पुस्तक का संबंध किससे है? तो आयुर्विज्ञान से। पूछेगा दस रूपक जैसी पुस्तक का संबंध किससे है? नाट्य कला से है। पूछेगा लीलावती जैसी पुस्तक का संबंध किससे है? गणित से है। तो महाकाव्य कौन है? तो व्याकरण, यहाँ पर दे रहा है व्याकरण। और यहाँ पे पाणिनि की रचना अष्टाध्यायी व्याकरण की सबसे प्राचीन पुस्तक मानी जाती है।
तो अष्टांग हृदय की रचना कौन किया था? वाग्भट। तो दस रूपक की रचना कौन किया था? धनंजय। और लीलावती की रचना कौन किया था? भास्कर द्वितीय ने किया था। और ये लीलावती का संबंध गणित की पुस्तक से है, यानी गणित से है। आइए यहाँ पर नंबर दो में कथन एक, मोहनजोदड़ो तथा हड़प्पा नगर अब विलुप्त हो गए हैं। का कथन ए है, मोहनजोदड़ो तथा हड़प्पा नगर अब विलुप्त हो गए हैं, कारण आर में वह खुदाई के दौरान प्रकट हुए थे। यानी क्या है यहाँ पर, इसका सही क्या है? ए और आर दोनों ही सही है, किंतु आर सही स्पष्टीकरण नहीं है ए का। इसका सही आंसर होगा बी। मतलब यहाँ क्या कर रहा है कि हड़प मोहनजोदड़ो तथा हड़प्पा नगर अब विलुप्त हो गए हैं, यानी सही में विलुप्त हो गए हैं, यानी थे ना, लेकिन अब पता नहीं चलता है, पहले था ना तब तो विलुप्त है, तो ये सही है। वह खुदाई के दौरान प्रकट हुए हैं, यह भी सही है, दोनों सही है, लेकिन एक दूसरे की सही व्याख्या नहीं करता। हड़प्पा की बात करते हैं तो हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को जुड़वा नगर की संज्ञा दी गई है। हड़प्पा वर्तमान समय में पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मोंटगोमरी जिले में रावी नदी के तट पर स्थित है। हड़प्पा के बारे में सर्वप्रथम जानकारी 1826 ईस्वी में चार्ल्स मेंसर ने दिया था। हड़प्पा का उत्खनन कार्य 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी ने जॉन मार्शल के निर्देशन में प्रारंभ किया था। हड़प्पा के उत्खनन से एक कब्रिस्तान प्राप्त हुआ है जिसे समाधि आर थर्टी सेवन नाम दिया गया। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा हड़प्पा, तो हड़प्पा के बारे में सर्वप्रथम जानकारी कौन दिया था? तो हड़प्पा के बारे में सर्वप्रथम जानकारी 1826 ईस्वी में कौन दिया? चार्ल्स मेंसर ने दिया था। चार्ल्स मेंसर ने दिया था। हड़प्पा कहाँ है? तो हड़प्पा वर्तमान समय में पाकिस्तान, हड़प्पा वर्तमान समय में पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिले में, मोंटगोमरी जिले में किस नदी के तट पर स्थित है? तो रावी नदी के तट पर स्थित है। हड़प्पा का उत्खनन कार्य कब हुआ था? तो 1921 ईस्वी में। 1921 ईस्वी में कौन किया था? तो दयाराम साहनी ने। दयाराम साहनी ने किसके निर्देशन में? जॉन मार्शल के निर्देशन में प्रारंभ किया था। जॉन मार्शल के निर्देशन में प्रारंभ किया था। हड़प्पा को उत्खनन के कब्रिस्तान प्राप्त हुआ है जिसे नाम क्या दिया गया है? नाम दिया गया आर थर्टी सेवन।
जहां तक मोहनजोदड़ो की बात करते हैं तो हम यहाँ पर हड़प्पा की बात तो कर लिए हैं, अब हम बात करने जा रहे हैं मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला इसलिए कहा गया क्योंकि मोहनजोदड़ो से मानव कंकाल के ढेर ही ढेर प्राप्त हुए हैं, इसलिए मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला कहा गया। मोहनजोदड़ो को हम सिंध के नकलिस्तान या सिंध के बाग के नाम से भी जानते हैं। मोहनजोदड़ो को हम सिंध के नकलिस्तान या सिंध के बाग के नाम से भी जानते हैं क्योंकि पहले मोहनजोदड़ो काफी हरा भरा था, इसलिए मोहनजोदड़ो को सिंध के नकलिस्तान या सिंध का बाग कहा गया। मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में राखाल दास बनर्जी ने किया था। मोहनजोदड़ो की उत्खनन से एक सूती कपड़े का टुकड़ा मिला है। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या होता है, तो मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला। क्या अर्थ होता है? मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो को हम क्या कहते हैं? मोहनजोदड़ो को हम सिंध के नकलिस्तान, सिंध के नकलिस्तान, सिंध के नकलिस्तान या सिंध के, सिंध के बाग के नाम से भी जानते हैं, बाग के नाम से भी जानते हैं, नाम से भी जानते हैं। मोहनजोदड़ो कहाँ है? मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के, मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के सिंध प्रांत, पाकिस्तान के सिंध प्रांत के, के लरकाना जिले में, लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित है। सिंधु नदी के तट पर स्थित है, तट पर स्थित है। मोहनजोदड़ो की खोज कब हुआ था? तो मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में कौन किया था? राखाल दास बनर्जी ने किया था। राखाल दास बनर्जी ने किया था। मोहनजोदड़ो की उत्खनन से क्या मिला है? एक सूती कपड़े का, एक सूती कपड़े का टुकड़ा मिला है, एक सूती कपड़े का टुकड़ा मिला है। आइए अब।
पहला कौन था रे? दोसर, तेसर, आइए तेसर नंबर तीन प्रश्न में देखिए। यहाँ देखिए, धर्म तथा रीत भारत की प्राचीन वैदिक सभ्यता के एक केंद्रीय विचार को चित्रित करते हैं और इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जा देखते हो इस पर, यहाँ पर राहुल कुमार का है, अनंत भारती का है, आइए यहाँ पर, और अनामिका भारती, और उसके बाद अंकित कुमार सिंह का है। अंकित कुमार सिंह देते हैं टेस्ट प्लीज बेलेंगोल करवा दीजिए सर। पता नहीं कैसे आप इंग्लिश पढ़े हुए हैं, हमको समझ में नहीं आ रहा है। हम तो पढ़ाते हैं फर्स्ट क्लास का जो है इंग्लिश मीडियम है, सब चीज़ उसका फर्स्ट क्लास, वो आराम से हिंदी को समझता है और अपनी भाषा में इंग्लिश में लिख लेता है। <clears throat> उतना हमारा क्लास जब पढ़ाते हैं, आठ महीना नौ महीना क्लास चलता है, लड़का को हिंदी तो बोलते ही हैं और हिंदी जैसे बोले हैं वह समझता, हमारा बात को समझ कर अपनी भाषा में इंग्लिश में खटाक दबड़ वो ट्रांसलेट कर लेता है। और इतना ही नहीं, बिहार क्या बिहार क्या, हर जगह हंड्रेड प्रतिशत हिंदी इंग्लिश में कोई नहीं पढ़ाएगा आपको। कारण यह है कि सौ लड़का में निन्यानवे लड़के जो होते हैं वह सिर्फ हिंदी ही जान रहे हैं, टर्म कुछ इंग्लिश में बताया जा सकता है। तो जहाँ पर सौ में निन्यानवे लड़के हिंदी जान रहे हैं, हिंदी लिख रहे हैं, वहाँ इंग्लिश में आपको कौन बताएगा? और हमें नहीं लगता है कि आप हिंदी बोल रहे हैं, हिंदी बोल रहे हैं, हिंदी सोच रहे हैं, हिंदी पढ़ रहे हैं, लेकिन आप हिंदी लिख नहीं पाते हैं। कौन तरह का पढ़ाई किए हैं पता नहीं, वो तो आप समझ सकते हैं। आइए यहाँ पर क्या है, धर्म तथा रीत भारत की प्राचीन वैदिक सभ्यता के एक केंद्रीय विचार को चित्रित करते हैं और इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। धर्म व्यक्ति के दायित्वों एवं स्वयं तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत कर्तव्यों की संकल्पना था। बिल्कुल सही है। क्या कह रहा है यहाँ? कह रहा है कि धर्म व्यक्ति के दायित्वों एवं एवं स्वयं तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत कर्तव्यों की संकल्पना है। व्यक्तिगत धर्म, हम अपना किस धर्म को मानेंगे, हम कैसे अपना धार्मिक जीवन जी रहे हैं, ये तो मेरा अपना चीज है। यहाँ पर देखिए बिल्कुल ये सही है। यहाँ है कि रीत मूलभूत नैतिक विधान था जो सृष्टि और उसमें अंतर्निहित सारे तत्वों के क्रियाकलापों को संचालित करता था।
और इसका यह भी सही है, दो भी सही है। तो एक और दो दोनों सही है। तो आप देखेंगे ऑप्शन एक और दो किसमें है, तो इसका सही आंसर सी हो जाता है। तो अब हम देखते हैं कि ये जब वैदिक काल की बात हो रही है तो हम देखते हैं कि ऋग्वैदिक काल के लोग प्रकृति की पूजा विभिन्न रूपों में करते थे। ऋग्वैदिक काल के लोग प्रकृति की पूजा विभिन्न रूपों में करते थे। ऋग्वैदिक काल के लोग मूर्ति की पूजा नहीं करते थे और ना ही ऋग्वैदिक कालीन मंदिर के कोई प्रमाण मिले हैं। ऋग्वैदिक काल के सबसे प्राचीन देवता धौ थे। ऋग्वैदिक काल के सबसे प्राचीन देवता धौ थे और ये धौ आकाश के देवता थे। ऋग्वैदिक काल के सबसे महत्वपूर्ण एवं शक्तिशाली देवता इंद्र थे और इंद्र का उल्लेख 250 सूक्तों में हुआ है। इंद्र का उल्लेख 250 सूक्तों में हुआ है। तो इंद्र को इंद्र युद्ध एवं इंद्र युद्ध एवं वर्षा के देवता थे। और इंद्र की उपाधि क्या थी? तो इंद्र की उपाधि पुरंदर थी। तो ऋग्वैदिक काल के दूसरे महत्वपूर्ण देवता अग्नि थे और अग्नि का उल्लेख 200 सूक्तों में हुआ है। और अग्नि मानव एवं ईश्वर के बीच मध्यस्थता की भूमिका निभाता था। मध्यस्थता की मध्यस्थता की भूमिका निभाता था। अग्नि को अतिथि कहा गया है। अग्नि को अतिथि इसलिए कहा गया है कि अतिथि उसे कहते हैं जो निश्चित समय के लिए आता है और एक निश्चित समय के बाद चला जाता। तो अग्नि को अतिथि इसलिए कहा गया, सुबह शाम हर घर में खाना बनाते वक्त अग्नि होता है और खाना बनते ही घर से अग्नि को समाप्त कर दिया जाता, इसलिए अग्नि को अतिथि कहा गया, इसलिए अग्नि को अतिथि कहा गया। अब आपसे यहाँ प्रश्न पूछा जाएगा कि ऋग्वैदिक काल के लोग प्रकृति की पूजा विभिन्न रूपों में करते थे, क्या ऋग्वैदिक काल के लोग मूर्ति की पूजा करते थे? तो ऋग्वैदिक काल के लोग मूर्ति की पूजा नहीं करते थे। पूछेगा ऋग्वैदिक कालीन मंदिर का प्रमाण मिला है? ऋग्वैदिक कालीन मंदिर का प्रमाण नहीं मिला है। पूछेगा ऋग्वैदिक काल के सबसे प्राचीन देवता कौन थे? तो सबसे प्राचीन देवता धौ। ये क्या चीज देवता थे? आकाश के देवता थे। ऋग्वैदिक काल के सबसे महत्वपूर्ण और शक्तिशाली देवता इंद्र थे। इंद्र का उल्लेख कितने सूक्तों में हुआ है? तो 250 सूक्तों में। इंद्र क्या थे? तो इंद्र युद्ध एवं वर्षा के देवता थे। इंद्र की क्या उपाधि थी? तो पुरंदर। पुरंदर का अर्थ क्या होता है? किला को तोड़ने वाला या किला को जीतने वाला। ऋग्वैदिक काल के दूसरे महत्वपूर्ण देवता कौन थे? तो अग्नि। अग्नि का उल्लेख कितने सूक्तों में? दो दो सौ सूक्तों में हुआ है। अग्नि मानव एवं ईश्वर के बीच किसकी भूमिका निभाता था? तो मध्यस्थता की भूमिका निभाता था। अग्नि को क्या चीज की संज्ञा दी गई है? अतिथि की संज्ञा दी गई है।
आइए आप <clears throat> नंबर चार की ओर आइए। प्राचीन भारत के बौद्ध मठों में परवन, देखिए प्रश्न पूछिएगा, परवन नामक समारोह आयोजित किया जाता था, जो संघ परिनायक और जो संघ परिनायक और धर्म तथा विनय विषयों पर एक एक वक्ता को चुने जाने का अवसर होता था। ये गलत है। वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा किए गए अपराधों की स्वीकृति को स्वीकारोक्ति का अवसर होता था। किसी नए व्यक्ति को बौद्ध समय प्रवेश देने का समारोह होता था, जिसमें उसका सिर मुड़वा दिया जाता था और पीले वस्त्र दे दिए जाते थे। गलत है, इसका सही आंसर बी हो जाएगा। वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा किए गए अपराध की स्वीकारोक्ति का अवसर होता था और इसे कहा गया परवन। यानी बात यह है कि बौद्ध धर्म में होता या क्या था कि बौद्ध धर्म में और वर्षा ऋतु के समय कोई उपदेश देने के लिए कोई कार्य होता नहीं था, एक जगह लोग रुकते थे। तो ये वर्षा ऋतु के दौरान जब बौद्ध मठ में बौद्ध भिक्षु रुकते थे तो उस दौरान वह उस बातों पर विचार करते थे कि जब हम उपदेश काल में अपना काम कर रहे थे तो हमसे क्या क्या गलतियां हुई। तो अपने द्वारा किए गए गलती को सुधारने का एक अवसर होता था और उस अवसर को एक नाम दिया गया जिसका नाम था परवन, जिसका नाम था परवन। इस प्रकार प्राचीन भारत के बौद्ध मठों में परवन नामक समारोह आयोजित किया जाता था, जो वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा किए गए अपराधों की स्वीकारोक्ति का अवसर होता था। बौद्ध संघ में प्रवेश के लिए न्यूनतम आयु पंद्रह वर्ष निर्धारित की गई थी। बौद्ध संघ में चोर, हत्यारे एवं डाकू को प्रवेश की अनुमति नहीं थी। बौद्ध संघ में महिला को भी प्रवेश की अनुमति नहीं थी। महात्मा बुद्ध अपने निकटतम शिष्य आनंद के कहने पर महिला को भी बौद्ध संघ में प्रवेश की अनुमति दी। इस प्रकार बौद्ध संघ में प्रवेश पाने वाली पहली महिला प्रजापति गौतमी थी। यह महात्मा बुद्ध की मौसी एवं सौतेली माँ थी। यहाँ तक के सफर में कोई दिक्कत है तो बोलना है। अंकित कुमार सिंह लिखते हैं, टेस्ट प्लीज बाइलिंगुअल करवा दीजिए, स्पेशल कॉमन पेपर और पॉलिटी ठीक है। आपकी बात को हम रखते हैं, संसद में रखा जाएगा आपकी बात को।
ठीक है, संसद में आपकी बात को अंकित कुमार हम रखते हैं। ठीक है, और कुछ भी बात है? और कोई दिक्कत नहीं? चलिए आगे बढ़ जाए हम। आइए नंबर पांच में देखें, बराबर पहाड़ी की गुफाओं के विषय में निम्न में कौन एक सही नहीं है? तो यहां पहले हम देखेंगे कि बराबर पहाड़ी पर कुल चार गुफाएं हैं, सही है, और इसमें सही नहीं है वह चुनना है। तो तीन गुफाओं की दीवारों पर अशोक के अभिलेख उत्कीर्ण है, यह भी सही है। ये अभिलेख इन गुफाओं को आजीविकाओं संप्रदाय को समर्पित होने का उल्लेख करता है, यह भी सही है। तो जब ए, बी और सी तीनों सही है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उपर्युक्त में से कोई नहीं, यानी कोई इसमें असत्य नहीं है, यानी सब का सब सही है। बराबर एवं नागार्जुनी पहाड़ी की बात करते हैं तो बराबर एवं नागार्जुनी पहाड़ी वर्तमान समय में जहानाबाद जिले में स्थित है। बराबर पहाड़ी में अशोक ने एक एक गुफा का निर्माण कराया था। देखिए यहाँ पर पूछेगा बराबर बराबर एवं नागार्जुनी पहाड़ी बिहार के वर्तमान समय में और जहानाबाद जिले में स्थित है। बराबर पहाड़ी में अशोक ने एक एक गुफा का निर्माण कराया था। सुदामा गुफा, विश्व झोपड़ी गुफा, कर्ण एवं चौपड़ गुफा। इस गुफा का निर्माण कराकर अशोक ने आजीवक संप्रदाय को दान में दिया था। यह बात प्रमाणित यही बात प्रमाणित करता है कि कलिंग युद्ध के बाद अशोक का हृदय परिवर्तित हो गया, वह बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया और अन्य धर्मों के प्रति उदारता की नीति अपनाई। अगर ऐसी बात नहीं होती तो वह अगर ऐसी बात नहीं होती <clears throat> तो वह तो वह आजीवक संप्रदाय को दान में नहीं देता। अशोक का पौत्र दशरथ, पौत्र किसको कहते हैं? पोता। अशोक का पौत्र दशरथ आजीवक संप्रदाय को मानने वाला था। दशरथ ने बराबर पहाड़ी में लोमस ऋषि के गुफा का निर्माण कराया तो नागार्जुनी पहाड़ी में गोपी गुफा का निर्माण कराकर आजीवक संप्रदाय को दान में दिया था। आजीवक संप्रदाय की स्थापना मोखलीपुत्र गोशाल ने किया था। यह नालंदा का रहने वाला था और महावीर स्वामी का शिष्य था। महावीर स्वामी के जैन धर्म से अलग होकर एक नया धर्म चलाया था जिसका नाम था आजीवक संप्रदाय। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, बराबर एवं <laughs> बराबर एवं नागार्जुनी पहाड़ी, नागार्जुनी पहाड़ी कहाँ है? जहानाबाद जिले में स्थित है। जहानाबाद जिले में स्थित है।
बराबर पहाड़ी में अशोक ने चार गुफा का निर्माण कराया। कौन कौन? तो सुदामा गुफा। बराबर पहाड़ी में अशोक ने चार गुफा का निर्माण किया। सुदामा गुफा, विश्व झोपड़ी गुफा, विश्व झोपड़ी गुफा, कर्ण एवं चौपड़ नामक गुफा का निर्माण कराकर किसको दान में दिया था? आजीवक संप्रदाय को। देखो कर्टसी राइटिंग कर दो ना इसको। आजीवक संप्रदाय को दान में दिया था। अशोक के पौत्र का क्या नाम था? तो अशोक के पौत्र का क्या नाम था? अशोक के पौत्र का नाम दशरथ था। और दशरथ किस संप्रदाय को मानने वाला था? तो दशरथ आजीवक संप्रदाय को मानने वाला था। आजीवक संप्रदाय को मानने वाला था। तो आजीवक संप्रदाय को मानने वाला था। तो दशरथ ने बराबर पहाड़ी में, दशरथ ने बराबर पहाड़ी में किस गुफा का निर्माण कराया था? दशरथ ने बराबर पहाड़ी में लोमस ऋषि के, लोमस ऋषि के गुफा का निर्माण कराया। तो नागार्जुनी पहाड़ी में, नागार्जुनी पहाड़ी में गोपी गुफा का निर्माण कराकर, गोपी गुफा का निर्माण कराकर आजीवक संप्रदाय को दान में दिया था। आजीवक संप्रदाय को दान में दिया था। आजीवक संप्रदाय की स्थापना किसने किया था? तो मोखली पुत्र गोशाल ने किया था। किसने किया था? मोखली पुत्र गोशाल ने किया था। कहाँ का रहने वाला था? तो नालंदा का रहने वाला था। किसका शिष्य था? तो महावीर स्वामी का। महावीर स्वामी का। तो महावीर स्वामी के किस धर्म से? जैन धर्म से अलग होकर एक नया धर्म चलाया था जिसका नाम था आजीवक संप्रदाय, जिसका नाम था आजीवक संप्रदाय। पूछेगा आपसे कि बराबर एवं नागार्जुनी पहाड़ी कहाँ है? तो जहानाबाद जिले में स्थित है। तो बराबर पहाड़ी में अशोक ने किस किस गुफा का निर्माण किया? चार गुफा का। तो कौन कौन? सुदामा गुफा, विश्व झोपड़ी गुफा, कर्ण एवं चौपर गुफा का निर्माण कराकर किसको दान में दिया था? तो आजीवक संप्रदाय को। अशोक के पौत्र का क्या नाम था? तो दशरथ। और किस संप्रदाय को मानने वाला था? तो आजीवक संप्रदाय को मानने वाला था।
हम देखते हैं कि अशोक के पौत्र दशरथ ने बराबर पहाड़ी में किस गुफा का निर्माण कराया था? लोमस ऋषि के गुफा का निर्माण कराया। तो नागार्जुनी पहाड़ी में, तो नागार्जुनी पहाड़ी में गोपी गुफा का निर्माण कराकर, नागार्जुनी पहाड़ी में गोपी गुफा का निर्माण कराकर आजीवक संप्रदाय को दान में दिया था। तो आजीवक संप्रदाय की स्थापना कौन किया था? तो मोखली पुत्र गोशाल किया था। कहाँ का था? तो नालंदा का रहने वाला था। किसका शिष्य था? तो महावीर स्वामी का। तो महावीर स्वामी कौन? तो जैन धर्म से अलग होकर एक नया धर्म चलाया जिसका नाम था आजीवक संप्रदाय। आइए यहाँ पर <clears throat> नंबर छह, किससे मुक्ति दिलाने के कारण चंद्रगुप्त मौर्य को भारत का मुक्तिदाता कहा जाता? इसका सही आंसर है यूनानियों की। हम देखते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य की जब हम बात करते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य जब मौर्य साम्राज्य की धरती को एक मजबूत स्वरूप दे रहा था तो सिकंदर का थल सेनापति सेल्यूकस निकेटर यह सोचकर भारत की धरती पर आक्रमण किया कि चंद्रगुप्त यह सोचकर भारत की धरती पर आक्रमण किया कि सिकंदर के आक्रमण के समय भारत की राजनीतिक स्थिति जैसी थी आज भी वैसी होगी। शायद उसे मालूम नहीं था इस समय भारत की धरती पर एक सेना नायक खड़ा है जिसका नाम है चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य एक युद्ध में सेल्यूकस निकेटर को पराजित कर दिया और सेल्यूकस चंद्रगुप्त मौर्य की वीरता प्रभावित होकर अपनी पुत्री की शादी चंद्रगुप्त मौर्य के साथ कर दी। सेल्यूकस की पुत्री का नाम कार्नेलिया था। इतिहास में हम इसे हेलेना के नाम से भी जानते हैं। इस विवाह के फलस्वरूप सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त मौर्य को दहेज के रूप में काबुल, कंधार, हेरात एवं मकरान का प्रदेश दहेज में दिया था। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि <clears throat> चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य एक युद्ध में किसको पराजित किया था? चंद्रगुप्त मौर्य एक युद्ध में किसको पराजित? सिकंदर के थल सेनापति किसको? सेल्यूकस निकेटर को पराजित किया था। सेल्यूकस चंद्रगुप्त मौर्य की वीरता प्रभावित होकर अपनी बेटी की शादी किसके साथ कर दी थी? चंद्रगुप्त मौर्य के साथ। सेल्यूकस की बेटी का नाम क्या था? कार्नेलिया था। इसे इतिहास में हम हेलेना के नाम से भी जानते हैं। इस विवाह फलस्वरूप सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त मौर्य को दहेज के रूप में क्या दिया था? काबुल, काबुल, कंधार, हैरात एवं मकरान का प्रदेश दिया था, एवं मकरान का प्रदेश दिया था। सेल्यूकस चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में एक राजदूत नियुक्त किया, उसका क्या नाम था? मेगास्थनीज।
मेगास्थनीज ने एक पुस्तक की रचना की थी कि उसका क्या नाम था? इंडिका। इंडिका से पता चलता है कि मेगास्थनीज व्यवसाय के आधार पर भारतीय समाज को कितने भागों में बांटा था? सात भागों में बांटा था। मेगास्थनीज कहाँ का था? यूनान का। मेगास्थनीज ने यूनानी भाषा में पाटलिपुत्र को क्या कहा? पोलीबोथरा कहा। पोलीबोथरा कहा। और कहा पोली, क्या कहा पाटलिपुत्र को? पोलीबोथरा। और कहा पोलीबोथरा चंद्रगुप्त मौर्य की राजधानी है और उसमें चंद्रगुप्त मौर्य का महल किसका बना है? उसमें चंद्रगुप्त मौर्य का महल लकड़ी का बना हुआ है। किसका बना हुआ है? लकड़ी का बना हुआ है। अब देखो यहां पर, यहां पर पूछ रहा है आपसे कि चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य एक युद्ध में सेल्यूकस को क्या किया था? तो पराजित किया था। सेल्यूकस चंद्रगुप्त मौर्य की वीरता से प्रभावित होकर अपनी बेटी की शादी किससे कर दी थी? चंद्रगुप्त मौर्य के साथ। सेल्यूकस की बेटी का क्या नाम था? तो कार्नेलिया था। इसे इतिहास में हम किस नाम जानते हैं? इसे इतिहास में हम हेलेना के नाम से भी जानते हैं। इस विवाह फलस्वरूप सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त मौर्य को दहेज के रूप में क्या दिया था? दहेज के रूप में काबुल, कंधार, हेरात एवं मकरान का प्रदेश दिया था। तो सेल्यूकस चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में एक राजदूत नियुक्त किया, उसका क्या नाम था? तो मेगास्थनीज था। मेगास्थनीज ने एक पुस्तक की रचना की, उसका क्या नाम था? इंडिका। मेगास्थनीज ने व्यवसाय के आधार पर भारतीय समाज को कितने भागों में बांटा था? सात भागों में। मेगास्थनीज कहाँ का था? तो यूनान का था। यह यूनानी भाषा में पाटलिपुत्र को क्या कहा? तो पोलीबोथरा कहा। और कहा पोलीबोथरा चंद्रगुप्त मौर्य की राजधानी है, इसमें चंद्रगुप्त मौर्य का महल किसका बना हुआ है? तो लकड़ी का बना हुआ है। नंबर सात में देखिए, <clears throat> निम्नलिखित को बढ़ते हुए कालक्रम के अनुसार सजाएं। <clears throat> तो इस तरह के जो प्रश्न होते हैं यह ब्रेन पर भी बनाने का चीज होता है। तो दिल्ली सल्तनत की धरती पर सर्वप्रथम कौन सा राजवंश थी? तो पहला कौन था? तो गुलाम राजवंश। देखिए यहाँ पर गुलाम राजवंश, पहला कौन? गुलाम राजवंश। <coughs> गुलाम राजवंश। और गुलाम राजवंश का शासनकाल क्या माना जाता है? बारह सौ ईस्वी से लेकर बारह सौ नब्बे ईस्वी। गुलाम वंश के बाद फिर दिल्ली सल्तनत की धरती पर कौन सा वंश आया था? तो खिलजी राजवंश। खिलजी राजवंश। और खिलजी राजवंश का शासनकाल क्या माना जाता है? बारह सौ नब्बे ईस्वी से लेकर तेरह सौ बीस ईस्वी।
तेरह सौ बीस ईस्वी। अब मुगल राजवंश का शासनकाल क्या होता है? मुगल राजवंश, मुगल राजवंश का शासनकाल 1526 ईस्वी से लेकर अठारह सौ संतावन ईस्वी। हम इस पर निकाल लेते हैं तो यहाँ पर कहता है कि निम्नलिखित को बढ़ते हुए कालक्रम के अनुसार सजाएं। तो पहले होगा गुलाम वंश। देखें किसमें ऑप्शन में है, तो दो ऑप्शन में एक एक है। गुलाम वंश के बाद कौन होगा? खिलजी राजवंश। तो किसमें है? दो दो में खिलजी राजवंश। आइए, और उसके बाद को है नुहानी वंश। उसके बाद नुहानी वंश, आइए यहाँ पर नुहानी वंश होगा, खिलजी वंश बंगाल के, नुहानी वंश बंगाल का के जी एक एक दो, और यहाँ पर हो जाता है एक गुलाम वंश, गुलाम वंश, गुलाम वंश के बाद खिलजी राजवंश, और खिलजी राजवंश के बाद हो जाता है आपको यहाँ पर मिला लेना है। एक फोन देख लेते हैं। हेलो, हाँ हेलो, हाँ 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 हाँ, नहीं नहीं, क्लास में है, क्लास के बाद ही बात हो सकती है। हाँ हाँ, क्लास के बाद। गुलाम वंश, खिलजी वंश, मुगल वंश, नुहानी वंश और उसके बाद बंगाल के नवाब। सही आंसर मारिए सी। यहाँ पर स्वतंत्रता पूर्व बिहार में समाजवादी विचारधारा के प्रसार का श्रेय जाता है किसको? जयप्रकाश नारायण एवं बीपी सिंह की पश्चात शिक्षा को जाता है। तो यहाँ प्रश्न यह है कि स्वतंत्रता पूर्व बिहार में समाजवादी विचारधारा के प्रसार का श्रेय जाता है किसको जाता है? तो जयप्रकाश नारायण एवं बीपी सिंह की पश्चात शिक्षा को जाता है। यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह ध्यान पर रखना है तो बिहार कांग्रेस माने कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना और बिहार कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना 1934 ईस्वी में पटना की धरती पर हुई थी और इसकी स्थापना के श्रेय जयप्रकाश नारायण एवं आचार्य नरेंद्र देव को जाता है।
आचार्य नरेंद्र देव समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष स्वयं थे, तो वहीं महासचिव जयप्रकाश नारायण को बनाया गया था। यहाँ पर याद रखना है कि बिहार समाजवादी पार्टी की स्थापना, पार्टी की स्थापना कहाँ हुई थी? तो पटना में। कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। किसने किया था? नरेंद्र देव एवं जयप्रकाश नारायण एवं जयप्रकाश नारायण ने किया था। तो नरेंद्र देव कौन थे? ये अध्यक्ष थे। जयप्रकाश नारायण क्या थे? तो महासचिव थे। क्या थे? तो महासचिव थे। पूछेगा कि कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना कहाँ हुई थी? पटना में। कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौंतीस में। किसने किया था? तो नरेंद्र देव एवं जयप्रकाश नारायण। अध्यक्ष कौन थे? तो नरेंद्र देव। और महासचिव किसको बनाया गया था? जयप्रकाश नारायण को। यहाँ पर आइए नंबर नौ में देखते हैं कि बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान किस पर विद्रोहियों के पक्ष में काम करने की संदेह अंग्रेजों ने किया, और इसका सही आंसर क्या होगा? तेईस जवाब देने का प्रयास करें। इसका सही आंसर जवाब देने का प्रयास करें, तब तक हम देखते हैं आपसे। और यहाँ एक मैसेज लिख कर बताओ तेईस से, मेरे जवान को कहीं कोई दिक्कत भी हो रहा है तेईस एक मैसेज के द्वारा हमें बताने का प्रयास करें। तेईस से हमें भी दिखाइए तो लाइव कहाँ दिखाता है, कितने आदमी लाइव है दिखा दीजिए। पंखा को बंद कर दीजिए। इक्कीस, पंखा बंद कर ठीक है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दरभंगा महाराज। दरभंगा महाराज। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान किस पर विद्रोहियों के पक्ष में काम करने की संदेह अंग्रेजों ने किया था? और सही इसका आंसर हो जाता है कि दरभंगा महाराज। हम देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत सर्वप्रथम देवघर के रोहिणी नामक गांव से प्रारंभ हुआ था। देवघर के रोहिणी नामक गांव से 12 जून अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को। पटना में विद्रोह का नेतृत्व मोहम्मद पीर अली ने किया था और मोहम्मद पीर अली ने पटना में विद्रोह का नेतृत्व 3 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को किया था। यह एक पुस्तक व्यापारी था।
तो बाबू वीर कुंवर सिंह की जब हम बात करते हैं तो बाबू बाबू वीर कुंवर सिंह सत्ताईस सत्ताईस जुलाई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को विद्रोहियों का नेतृत्व किया था। और बाबू वीर कुंवर सिंह ने तेईस अप्रैल अठारह सौ अंठावन ईस्वी को अंग्रेज ली ग्रांट को एक युद्ध में पराजित किया था। इसलिए बिहार में प्रत्येक वर्ष तेईस अप्रैल को विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। बाबू वीर कुंवर सिंह की मृत्यु 26 अप्रैल अठारह सौ अंठावन ईस्वी को हुई थी। बाबू वीर कुंवर सिंह की मृत्यु के बाद विद्रोह का नेतृत्व उनका भाई अमर सिंह ने संभाला था। पूछेगा कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत कहाँ से हुई थी? उस समय में झारखंड बिहार एक ही था ना, तो देवघर। देखो यहाँ पर देवघर, तो देवघर में कहाँ से? देवघर में रोहिणी से। रोहिणी से कब प्रारंभ हुआ था? तो 12 जून अठारह सौ सत्तावन ईस्वी। पटना में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? किसने किया था? मोहम्मद पीर अली ने किया था। मोहम्मद पीर अली क्या था? एक पुस्तक विक्रेता था। पुस्तक विक्रेता था। क्या था? एक पुस्तक विक्रेता था। अब ये बताइए कि मोहम्मद पीर अली की बात करते हैं तो ये विद्रोह का नेतृत्व कब किया था? तो कब किया था विद्रोह का नेतृत्व? तो 3 जुलाई अठारह सौ सत्तावन। बाबू वीर कुंवर सिंह, बाबू वीर कुंवर सिंह ने विद्रोह का नेतृत्व कब किया? सत्ताईस जुलाई अठारह सौ सत्तावन। बाबू वीर कुंवर सिंह अंग्रेज ली ग्रांट को युद्ध में कब पराजित किया था? तेईस अप्रैल अठारह सौ सत्तावन। इस तिथि को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है, विजय दिवस। पूछेगा बाबू वीर कुंवर सिंह की मृत्यु कब हुई थी? छब्बीस अप्रैल, छब्बीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन ईस्वी को। छब्बीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन ईस्वी। बाबू वीर कुंवर सिंह के बाद विद्रोह का नेतृत्व कौन किया था? उनका छोटा भाई अमर सिंह। कौन किया था? उनका छोटा भाई अमर सिंह। एक बार और सुन लीजिए। पूछेगा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत कहाँ? तो देवघर। बिहार में सर्वप्रथम कहाँ? देवघर। देवघर में कहाँ? तो रोहिणी गांव। कब? तो बारह जून अठारह सौ सत्तावन। पटना में विद्रोह का नेतृत्व कौन किया था? तो मोहम्मद पीर अली। ये कौन था? एक पुस्तक विक्रेता था।
और ये विद्रोह की शुरुआत कब किया था? तो यह विद्रोह की शुरुआत तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन को किया था। बिहार में विद्रोहियों का नेतृत्व कौन किया? बाबू वीर कुंवर सिंह। कब? सत्ताईस जुलाई अठारह सौ सत्तावन। बाबू वीर कुंवर सिंह अंग्रेज ली ग्रांट को कब पराजित किया? तेईस अप्रैल अठारह सौ अंठावन ईस्वी को। इस दिवस को क्या कहते हैं? तो विजय दिवस रूप में। बिहार में इस तारीख को तेईस अप्रैल को प्रतिवर्ष विजय दिवस रूप मनाया जाता है। बाबू वीर कुंवर सिंह की मृत्यु कब हुई थी? छब्बीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन ईस्वी को। इनकी मृत्यु बाद विद्रोह का नेतृत्व किसने संभाला? तो उनके छोटा भाई अमर सिंह। बिहार के विद्रोह को दबाने का श्रेय किसको जाता? अंग्रेज अंग्रेज विंसेंट टेलर एवं अंग्रेज विंसेंट टेलर एवं अय्यर को जाता है। अंग्रेज विंसेंट टेलर एवं अय्यर को जाता है। नंबर दस में महेश नारायण प्रथम संपादक थे और किसके संपादक थे? तो बिहार टाइम्स के। और बिहार टाइम्स का संपादन उन्होंने कब किया था? तो अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में। अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में। बिहार हेराल्ड के प्रकाशन किसने किया था? बिहार हेराल्ड का प्रकाशन कौन किया था? तो देखो यहाँ पर गुरु प्रसाद सेन, गुरु प्रसाद सेन ने किया था। कब किया था? अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में। यहीं पर पायनियर का प्रकाशन किसने किया था? पायनियर का प्रकाशन जॉर्ज जॉर्ज एलन ने किया था। कब किया था? अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। कब किया था? अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। आइए यहाँ पर नंबर ग्यारह में कि बिहार में राष्ट्रीय चेतना के जगाने के मुख्य कारण थे। क्या मुख्य कारण था? तो ब्रिटिश विरोधी संघर्ष की पृष्ठभूमि। ठीक है, बिहार में ब्रिटिश ब्रिटिश विरोधी पृष्ठभूमि जब तैयार हो रही थी तो देशभक्तों का एक वर्ग भी तैयार हो रहा था, जो देश के लिए जी रहा था और देश के लिए मर भी रहा था। ऐसे स्वप्न लिए हुए एक नहीं कई युवा थे और ऐसे युवा में एक का नाम लेना गुनाह होगा, बल्कि भारत का हर एक कोना देशभक्ति से भर रही थी। एक यहाँ पर ब्रिटिश शासन की नीति के प्रति असंतोष। ब्रिटेन की जो शासन थी वह अपने लिए शासन उसको बनाई गई थी। ब्रिटेन का शासन अपने लिए थी। ब्रिटेन ने यहाँ पर जो ब्रिटिश शासन करते थे, इनका शासन अपने लिए थी, अंग्रेज की सुरक्षा के लिए थी, देश भारत के लिए नहीं, अंग्रेज के लिए सुरक्षा, उसकी उन्नति, उसकी रक्षा, हर चीज अंग्रेज के लिए थी।
उसकी शासन भारत के लिए नहीं थी, उसकी शासन भारत को शोषने के, शोषण के लिए थी। और इस प्रकार अंग्रेज की शासन नीति के प्रति असंतोष जो जब भारतीयों में आया तो यह असंतोष भारतीयों में देशभक्ति की भावना का संचार कर दिया। पश्चात शिक्षा का प्रभाव, पश्चात शिक्षा जब भारत में आया तो अब हर चीज को हम तर्क के आधार पर देखने लगे और इससे हुई क्या, हमारी सोच डेवलप हुई और हमारी सोच डेवलप हुई और यह डेवलप सोच क्रांतिकारी के एक वर्ग को भी जन्म दिया था। इसका मतलब एक, दो और तीन तीनों सही है, इसलिए इन इसका आंसर हम क्या कहते हैं, और यहाँ पर क्या है, एक, दो एवं तीन। तो देखो यहाँ पर हम देखते क्या है, एक, दो और एक, तीन। यहाँ है कि बंगाल में संगठित राष्ट्रीय संगठन, तो देशभक्ति बंगाल हमेशा से देशभक्ति का एक अखाड़ा रहा और इस प्रकार यह बंगाल में छोटे-छोटे राष्ट्रीय संगठन ने राष्ट्रीय चेतना को जगाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया। जब यहाँ पर हम देखेंगे एक, दो, तीन और चार, तो एक, दो, तीन, चार किसी ऑप्शन में है तो नहीं है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाए, उपर्युक्त में से एक से अधिक। आइए आप यहाँ पर देखिए, असहयोग आंदोलन के क्रम में और जगत नारायण लाल को किस जेल के सेल में एक महीना रखा गया था। इस आंसर को सुधार कर लें, इसका सुधार करके सी कर दें और इसका सही आंसर होगा बांकीपुर जेल। कौन सा जेल? तो Bankipur jail, Bankipur jail, Bankipur jail. और ये कहाँ है? पटना। असहयोग आंदोलन की जब हम बात करते हैं तो असहयोग आंदोलन समय माना जाता है, असहयोग आंदोलन के निम्नलिखित कारण माने जाते हैं। उन्नीस सौ उन्नीस का रॉलेट एक्ट, जालियांवाला बाग हत्याकांड, हंटर कमेटी की रिपोर्ट एवं भारतीय स्वराज की मांग। असहयोग आंदोलन के समय सर्वप्रथम चितरंजन दास को गिरफ्तार किया गया था। इसके बाद उनकी पत्नी बसंती देवी को गिरफ्तार किया गया था। और ये स्रोत जो मेरा दिया जाता है, बहुत जगह आपको मोहम्मद अली मिलेगा, लेकिन मोहम्मद अली नहीं मानना है। हम ये जो स्रोत बताए हैं, यह स्रोत का मुख्य स्रोत ये है बिपिन चंद्रा, और बिपिन चंद्रा का ये मॉडर्न हिस्ट्री का ये लाइन काफ़ी मान्य है। आपसे यहाँ प्रश्न पूछा जाएगा कि असहयोग आंदोलन का समय क्या है। उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ बाईस ईस्वी। पूछेगा असहयोग आंदोलन के निम्नलिखित कारण थे, कौन कौन कारण थे? तो उन्नीस सौ उन्नीस का, उन्नीस सौ उन्नीस का रॉलेट एक्ट, उन्नीस सौ उन्नीस का रॉलेट एक्ट, जालियां, जालियांवाला बाग हत्याकांड, हत्याकांड, हंटर कमेटी की, हंटर कमेटी की, हंटर कमेटी की रिपोर्ट एवं भारतीय स्वराज्य की मांग एवं भारतीय स्वराज्य की मांग। पूछेगा कि असहयोग आंदोलन के समय सर्वप्रथम किसको गिरफ्तार किया गया था? चितरंजन दास को। चितरंजन दास को। इसके बाद उनकी पत्नी वसंती देवी को। इसके बाद उनकी पत्नी वसंती देवी को गिरफ्तार किया गया था। नंबर तेरह में साइमन कमीशन पटना कब आया था? इसका सही आंसर होगा 12 दिसंबर 1928। तो साइमन कमीशन का गठन 1919 ईस्वी में इंग्लैंड की धरती पर हुई थी और साइमन कमीशन सर्वप्रथम भारत 1928 ईस्वी में भारत आया और भारत में सर्वप्रथम 3 फरवरी 1928 ईस्वी को मुंबई आया था। साइमन कमीशन में कुल सात लोग शामिल थे और सब के सब अंग्रेज शामिल थे, इसलिए साइमन कमीशन को श्वेत कमीशन कहा गया और साइमन कमीशन में एक भी भारतीय शामिल नहीं किया गया, इसलिए साइमन कमीशन का विरोध किया गया और कहा गया साइमन गो बैक, साइमन वापस आओ। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा Simon commission Simon commission Simon commission का गठन कब हुआ था? साइमन कमीशन का गठन हुआ था उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में। कहाँ हुआ था? इंग्लैंड। साइमन कमीशन भारत कब आया था? तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस। भारत में कहाँ आया था? मुंबई आया, मुंबई आया था। और साइमन में कुल कितने लोग शामिल थे? सात लोग शामिल थे, एक भी भारतीय शामिल नहीं था, एक भी भारतीय शामिल नहीं था। साइमन कमीशन को किस नाम जानते हैं? श्वेत कमीशन। इस नाम से श्वेत कमीशन के नाम जानते हैं। आइए यहाँ पर नंबर चौदह देखो कि बिहार के सारण में नमक सत्याग्रह को जत्थे किसके नेतृत्व में चला था? और इसका सही आंसर है श्री गिरीश तिवारी, श्री चंद्रिका सिंह, सी श्री भरत मिश्र। और इसका सही आंसर ये होगा। जहां तक सवाल है यहाँ पर नमक सत्याग्रह की बात करते हैं तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय महात्मा गांधी ने नमक कानून को तोड़ने के लिए 12 मार्च 1930 ईस्वी को साबरमती आश्रम से और जो यात्रा प्रारंभ किया उसे हम दांडी यात्रा के नाम जानते हैं। इस प्रकार महात्मा गांधी सविनय अवज्ञा आंदोलन समय नमक कानून को तोड़ने के लिए 12 मार्च 1930 ईस्वी को <clears throat> साबरमती आश्रम से दांडी यात्रा प्रारंभ किया और 6 अप्रैल 1930 ईस्वी को दांडी पहुंचकर गांधी ने नमक कानून को तोड़ा था। साबरमती आश्रम से दांडी की दूरी तीन सौ पचासी किलोमीटर थी और कहीं-कहीं इसका डेट मिलेगा 241 भी। तो तीन सौ पचासी किलोमीटर थी, जिसे महात्मा गांधी अपने 78 समर्थकों के साथ पैदल 24 दिनों में तय किया था। पूछेगा कि सविनय अवज्ञा आंदोलन का काल किया था, तो 1930 से 1933 ईस्वी। सविनय अवज्ञा आंदोलन में महात्मा गांधी ने नमक कानून को तोड़ने के लिए कौन सी यात्रा प्रारंभ किया था? तो दांडी यात्रा प्रारंभ किया था। कब? तो 12 मार्च 1930 ईस्वी को। <coughs> कहाँ से? साबरमती आश्रम, साबरमती आश्रम से। और 6 अप्रैल 1930 को गांधी दांडी पहुंचकर क्या किया गया था? नमक कानून को तोड़ा था। साबरमती आश्रम से दांडी की दूरी कितनी थी? तीन सौ पचासी किलोमीटर थी। लेकिन इसका एक दूरी यह भी बताता है <coughs> 241 किलोमीटर। दोनों मान्य है, दोनों ऑप्शन में नहीं रहेगा, दोनों ऑप्शन में नहीं रहेगा। अगर ये ऑप्शन में रहेगा तो ये नहीं रहेगा, अगर ये रहेगा तो फिर ये नहीं रहेगा। पूछेगा महात्मा गांधी ये दूरी कितने दिनों में? तो 24 दिनों में। क्या चीज से? तो पैदल। कितने समर्थकों के साथ? 78 समर्थकों के साथ मात्र 24 दिन में तय किया था। आइए यहाँ पर भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान पटना के सचिवालय में झंडा फहराने के क्रम में शहीद हुए राम गोविंद सिंह। देखो यहाँ पर राम गोविंद सिंह कहाँ के मूल निवासी थे? और ये पटना के मूल निवासी थे। याद रखना है कि भारत छोड़ो आंदोलन के समय और ये सचिवालय में गोली कब चली थी? तो 11 अगस्त। कितना? 11 अगस्त 1942। और कितने लोग शहीद हुए थे? 7 लोग शहीद हुए थे। और ये गोली चलाते समय उसमें पटना का कलेक्टर कौन था? तो डब्ल्यू आर्थर था। कौन था?
डब्ल्यू आर्थर था। और इसी के आदेश पर गोली चली 12 अगस्त 1942 को, जिसमें सात लोग शहीद हुए थे। भारत छोड़ो आंदोलन की जब हम बात करते हैं तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय जयप्रकाश नारायण ने आज़ाद दस्ता का, आज़ाद दस्ता का गठन किया था। आज़ाद दस्ता का गठन कहाँ किया था? नेपाल में किया था, और जिसका उद्देश्य था अंग्रेजी सरकार को क्षति पहुंचाना था। यहाँ पर देखिए नंबर 16 में निम्नलिखित यूरोपियनों, यूरोपियों में से कौन सा एक स्वतंत्रता पूर्वक, स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आया, और ये इसका फ्रांसीसी होगा। हम देखते हैं कि फ्रांसीसी की बात करते हैं तो यहाँ पर डच की जब हम बात करते हैं तो भारत आने वाला पहला डच नागरिक कौन था? भारत आने वाला पहला डच नागरिक कार्नेलिस कार्नेलिस डहस्तमान था, डहस्तमान था। यह पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी में भारत आया था। पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी में भारत आया था। डचों ने भारत में अपनी पहली व्यापारिक कोठी कब लगाई? तो 1605 ईस्वी में। कहाँ? तो मुसली पट्टनम नामक स्थान पर। अब इंग्लिश की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली व्यापारिक कोठी की स्थापना 1608 ईस्वी में कहाँ? सूरत में स्थापित की। इसे मान्यता कब मिली थी? 1613 ईस्वी में मिली थी। यहाँ पर हम की बात करते हैं तो अब हम देखते हैं फ्रांसीसी की जब बात करते हैं तो फ्रांस के सम्राट लुई चौदहवें के मंत्री, फ्रांस सम्राट लुई चौदहवें के मंत्री कोलबर्ट के अनुरोध पर, कोलबर्ट के अनुरोध पर, कोलबर्ट के अनुरोध पर फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी, स्थापना हुई थी। आइए आप <clears throat> नंबर सत्रह में आ जाइए। यहाँ पर है कि औरंगजेब की 1707 ईस्वी में मृत्यु होने के बाद सत्ता किसने संभाली थी? तो कौन? औरंगजेब की मृत्यु के बाद उसका बड़ा बेटा बहादुर शाह प्रथम। औरंगजेब की मृत्यु के बाद उसका बड़ा बेटा मोहम्मद मुअज्जम बहादुर शाह प्रथम के नाम से गद्दी पर बैठा।
औरंगजेब की मृत्यु के बाद उसका बड़ा बेटा मोहम्मद मुअज्जम बहादुर शाह प्रथम के नाम से कहा जल्दी है, क्लास भी है। बहादुर शाह प्रथम के नाम से गद्दी पर बैठा। औरंगजेब की मृत्यु के बाद उसका बड़ा बेटा मोहम्मद मुअज्जम बहादुर शाह प्रथम के नाम से गद्दी बैठा। इसे इतिहास में हम शाह बेखबर या मस्त राजा के नाम से भी जानते हैं। बहादुर शाह प्रथम की जब हम बात करते हैं तो बहादुर शाह प्रथम ने सिख गुरु बंदा बहादुर को एक युद्ध में पराजित किया था। बहादुर शाह प्रथम ने मारवाड़ के शासक अजीत सिंह को एक स्वतंत्र शासक के रूप में स्वीकार किया था। आपसे यहाँ प्रश्न पूछा जाएगा कि औरंगजेब की मृत्यु के बाद गद्दी पर कौन बैठा था? उसका बड़ा बेटा मोहम्मद मुअज्जम, उसका बड़ा बेटा मोहम्मद मुअज्जम बहादुर शाह प्रथम के नाम से, बहादुर शाह प्रथम के नाम से, प्रथम के नाम से गद्दी पर बैठा था, गद्दी पर बैठा था। बहादुर शाह प्रथम के इतिहास में हम क्या कहते हैं? इतिहास में हम शाह ए बेखबर या मस्त राजा के नाम से भी जानते हैं, या मस्त राजा के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर देखिए जहांदार शाह, मुगल वंश के शासक जहांदार शाह के इतिहास में हम लंपट, लंपट मूर्ख बादशाह के नाम जानते हैं। मोहम्मद शाह है, यहाँ इसे हम इतिहास में क्या किस नाम से, रंगीला बादशाह के नाम जानते हैं। इसे इतिहास में हम रंगीला बादशाह के नाम जानते हैं। नंबर अठारह में अधोलिखित मराठा शासकों में किसका साम्राज्य विस्तार सर्वाधिक था? और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बालाजी बाजीराव। बालाजी बाजीराव को इतिहास में हम नाना साहब के नाम जानते हैं और नाना साहब के समय में मराठा साम्राज्य का सबसे अधिक विस्तार हुआ था। और हम देखते हैं कि तृतीय पानीपत की युद्ध 14 जनवरी सत्रह सौ इकसठ ईस्वी हुई थी। तृतीय पानीपत के युद्ध में अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को पराजित किया था। और तृतीय पानीपत के युद्ध के समय पेशवा नाना साहब थे, तो उसी समय मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय था। तृतीय पानीपत के युद्ध में मराठों का नेतृत्व नाना साहब का छोटा बेटा विश्वास राव ने किया था, तो वास्तविक नेतृत्व नाना साहब का चचेरा भाई सदाशिवराव भाऊ ने किया था। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि मराठा की बात करते हैं कि बालाजी बाजीराव के इतिहास में किस नाम जानते हैं? इसे इतिहास में हम नाना साहब के नाम जानते हैं। किस नाम से? नाना साहब के नाम जानते हैं। तृतीय पानीपत की युद्ध कब हुई थी? पूछेगा तृतीय, तृतीय पानीपत, तृतीय पानीपत की युद्ध कब हुई थी? तो तृतीय पानीपत की युद्ध चौदह जनवरी जनवरी सत्रह सौ इकसठ ईस्वी हुई थी। उस समय मुगल बादशाह कौन था? तो मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय था, शाह आलम द्वितीय था। तो उस समय मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय था। तो मुगल और वहाँ पर मुगल बादशाह शाह आलम को उस समय मुगल बादशाह कौन था? शाह आलम द्वितीय। पेशवा कौन था? पेशवा नाना साहब थे, नाना साहब थे। <clears throat> पूछेगा तृतीय पानीपत के युद्ध में मराठों का नेतृत्व कौन किया था? तो मराठों का नाना साहब का छोटा बेटा विश्वास राव ने किया था। कौन किया था? विश्वास राव ने किया था। <clears throat> वास्तविक नेतृत्व नाना साहब का चचेरा भाई कौन? सदाशिव राव, सदाशिव <clears throat> राव भाऊ ने किया था, सदाशिव राव भाऊ ने किया था। एक बार हो जाए आपसे यहाँ प्रश्न रहेगा कि अधोलिखित मराठा शासकों में किसका साम्राज्य विस्तार सर्वाधिक था? तो इसका सही आंसर होगा बालाजी बाजीराव। बालाजी बाजीराव के इतिहास में किस नाम जानते हैं? नाना साहब के नाम जानते हैं। और तृतीय पानीपत की युद्ध कब हुई? चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ। मुगल बादशाह कौन था? शाह आलम द्वितीय था। और पेशवा कौन थे? तो नाना साहब थे। और तृतीय पानीपत के युद्ध में मराठा का नेतृत्व नाना साहब का छोटा बेटा विश्वास राव ने किया था। वास्तविक नेतृत्व नाना साहब का चचेरा भाई सदाशिव राव भाव ने किया था। <clears throat> यहाँ पर देखिए, सूची एक तथा सूची दो को सम्मिलित कीजिए तथा दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन करें। प्रथम मैसूर युद्ध आंगन ये कब, तो किसके समय, तो इसका सही आंसर क्या हो जाता है? तो ये कब लड़ा गया था? तो देखो यहाँ पर <clears throat> जोसेफ स्मिथ तृतीय, तो ए का तीन होगा, तो ए का तीन इसका सही मारना है ए। और प्रथम मैसूर युद्ध का समय क्या माना गया है? तो प्रथम मैसूर युद्ध का समय माना जाता है सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी। प्रथम मैसूर युद्ध में कौन? तो हैदर अली। हैदर अली किसको पराजित किया था? तो अंग्रेज, अंग्रेज एवं हैदराबाद, हैदराबाद निजाम के, के सम्मिलित सेना को। प्रथम मैसूर युद्ध का अंत किस संधि के तहत हुई थी? मद्रास की संधि।
प्रथम मैसूर अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कौन किया था? जोसेफ स्मिथ ने किया था। द्वितीय मैसूर युद्ध का समय क्या है? 1780 से सत्रह सौ चौरासी ईस्वी। द्वितीय मैसूर युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कौन किया था? तो वारेन हेस्टिंग्स ने किया था। द्वितीय मैसूर युद्ध का अंत किस संधि के तहत हुई थी? मंगलौर की संधि। मंगलौर की संधि। मंगलौर की संधि कब हुई थी? तो सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। तृतीय मैसूर युद्ध का समय क्या माना जाता है? सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी। और इस युद्ध का अंत किस संधि के तहत हुई थी? श्रीरंगपट्टनम की संधि। श्रीरंगपट्टनम की संधि। और यह संधि कब हुई थी? सत्रह सौ बिरानवे। तृतीय मैसूर युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कौन किया था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। लॉर्ड कॉर्नवालिस किया था। लॉर्ड कॉर्नवालिस। चतुर्थ मैसूर युद्ध का समय क्या माना जाता है? सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी। और इसमें टीपू सुल्तान मारा गया था। चतुर्थ मैसूर अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कौन किया था? लॉर्ड वेलेजली ने किया था। कौन किया था? लॉर्ड वेलेजली। <clears throat> ये बीच में बिहार में परमानेंट सेटलमेंट लागू करने का कारण था, क्या कारण था? भू राजस्व, भू राजस्व का राजस्व निर्णय करना था। जमींदारों का जमीन पर अधिकार ना रहना गलत है। जमींदारों के लिए जमीन पर वंश परंपरा अधिकार को स्वेच्छा से हस्तांतरित करने का अधिकार न। <coughs> इसका सही आंसर सी होगा। अस्थायी बंदोबस्ती प्रथा को ही हम और परमानेंट सेटलमेंट के नाम जानते हैं। और लॉर्ड कॉर्नवालिस समय में सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में अस्थायी बंदोबस्ती प्रथा प्रारंभ किया गया था। इसे जमींदारी प्रथा कहा गया। इसके तहत जमीन का मालिक जमींदार को माना गया। अस्थायी बंदोबस्ती प्रथा को हम जमींदारी प्रथा एवं सूर्यास्त कानून के नाम से भी जानते हैं। <clears throat> पूछेगा कि लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में, लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में, लॉर्ड कॉर्नवालिस समय में अस्थायी बंदोबस्ती प्रथा, अस्थायी बंदोबस्ती बस्ती प्रथा कब प्रारंभ हुआ था? सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में, सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में प्रारंभ हुआ था। और सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में प्रारंभ हुआ था तो इसके जमीन का मालिक किसको माना गया था? जमीन का मालिक जमींदार को माना गया था। किसको? जमींदार को माना गया था। किसको? <coughs> जमींदार को माना गया था। अस्थायी बंदोबस्ती प्रथा को हम किस नाम जानते हैं? इसे हम जमींदारी प्रथा एवं सूर्यास्त कानून एवं सूर्यास्त कानून के नाम से भी जानते हैं, सूर्यास्त कानून। देखो इक्कीस में यहाँ पर क्या है कि समाश्री विक्टोरिया ने अठारह सौ अंठावन की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीजें दिए जाने का आश्वासन दिया था। निम्न आश्वासनों में से कौन सा ब्रिटिश शासन ने पूरा किया था? और इसका सही है क्या? <clears throat> और रियासतों को हड़पने की नीति समाप्त कर दी जाएगी। और इसका सही आंसर ए हो जाता है। यह हुआ था क्या कि हम देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की जब हम बात किया गया था तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अठारह सौ अंठावन ईस्वी में ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया ने अठारह सौ अंठावन की एक घोषणा में इस बात पर जोर देते हुए कहा था कि अब किसी भी भारतीय देशी राज्य को अंग्रेजी राज्य में नहीं मिलाया जाएगा। इस प्रकार अठारह सौ अंठावन के एक्ट के तहत डलहौजी द्वारा अपनाए गए राज्य हड़प नीति को त्याग दिया गया और साथ ही देशी राज्य का ब्रिटिश राज के साथ और प्रत्यक्ष संबंध यानी डायरेक्ट ब्रिटिश क्राउन के साथ डायरेक्ट संबंध स्थापित हुआ था। अठारह सौ अंठावन के एक्ट के तहत एक नवीन पद का सृजन किया गया जिसका नाम था भारत सचिव। ये भारत सचिव ब्रिटिश मंत्रिमंडल का सदस्य होता था और ब्रिटिश पार्लियामेंट के प्रति उत्तरदायी होता था। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि अठारह सौ अंठावन के एक्ट के तहत <clears throat> आपसे प्रश्न पूछा जाए, आपसे यहाँ पर अब यहाँ पूछेगा कि अठारह सौ अंठावन के एक्ट के तहत, अठारह सौ अंठावन के एक्ट के तहत, अठारह सौ अंठावन के एक्ट के तहत भारत के, भारत के गवर्नर जनरल को भारत का वायसराय कहा जाने लगा, वायसराय कहा जाने लगा। नंबर दो, डलहौजी द्वारा, डलहौजी द्वारा अपनाए गए राज्य हड़प नीति को नीति को त्याग कर त्याग कर दिया गया। इस एक्ट के तहत, इस एक्ट के तहत देसी राज्य का, देसी राज्य का ब्रिटिश क्राउन के साथ, ब्रिटिश क्राउन के साथ साथ प्रत्यक्ष संबंध स्थापित किया गया, स्थापित किया गया, स्थापित किया गया। इस एक्ट के तहत एक नवीन पद का सृजन किया गया, जिसका नाम क्या था? जिसका नाम था भारत सचिव। और ये भारत सचिव कौन होता था? ब्रिटिश मंत्रिमंडल का सदस्य होता था। ब्रिटिश मंत्रिमंडल का सदस्य होता था और उसी के प्रति उत्तरदायी होता। ये ब्रिटिश मंत्रिमंडल का सदस्य होता था और ब्रिटिश पार्लियामेंट के प्रति <clears throat> ब्रिटिश पार्लियामेंट ब्रिटिश पार्लियामेंट के प्रति उत्तरदायी होता था, उत्तरदायी होता था। नंबर 22 में निम्नलिखित में किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई थी? और इसका सही आंसर हो जाता है बी, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बिरानवे। अब यहाँ हम देखते हैं कि भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ के तहत अध्यादेश, गवर्नर जनरल को अध्यादेश अध्यादेश जारी करने का अधिकार, जारी करने का अधिकार दिया गया। यहाँ पर देखते हैं कि भारतीय परिषद अधिनियम 1909 के तहत क्या हुआ था। तो पहली बार अंग्रेजों ने पहली बार अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने फूट डालो फूट डालो फूट डालो, शासन करो शासन करो की नीति को अपनाया। याद रखिएगा। नंबर तेईस में आइए। यहाँ पर है कि 19वीं शताब्दी के धर्म एवं समाज सुधार आंदोलन ने जनसंख्या के किस वर्ग को मुख्यतः आकर्षित किया था? किसको किया? तो बुद्धिजीवी को किया था, नगरीय उच्च जाति किया था, उदार राजबारे वर्ग को किया था। तो इसका सही आंसर एक, दो और चार, तो एक, दो और चार, सही आंसर सी होगा इसका। <clears throat> आइए सर, आइए यहाँ पर 1855 ईस्वी में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? इसका मेजर बारो है। संथाल विद्रोह का समय कब माना जाता है? संथाल विद्रोह का समय माना जाता है संथाल विद्रोह समय 1855 से 1856 ईस्वी। कहाँ पर हुआ था? संथाल परगना। इसके संथाल विद्रोह के नेता कौन थे? सिद्धू, कान्हू, <clears throat> चांद <clears throat> एवं भैरव। चांद एवं भैरव, याद रखिएगा। यहाँ देखिए, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। ये लीडर, लीडर का किसने प्रकाशन किया था? Madan Mohan Malviya. Bombay Chronicle Firoz Shah Mehta, Independent Motilal Nehru, Justice T S Nair. तो क्या होगा? एक, ए का वन, ए का वन, बी का दो, सी का फोर, डी का थ्री, ए होगा इसका। <clears throat> देखिए नंबर 26 में, भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन था? इसको भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक किसको माना गया? तो क्या चाहिए, क्या चाहिए बाबू? और क्या लिखे हैं आराध्या प्रसाद सर, हम लोगों को भी टाइम दीजिए। आंसर क्या टाइम दें आपको? टेस्ट होता है, क्वेश्चन पहले दे दिया जाता है, आपके पास क्वेश्चन पहले आ जाता है, टेस्ट हो जाता है सुबह में ही, वह क्वेश्चन बहुत पहले आप लोगों के पास होता है। मेरे पास तो समय बचता ही नहीं है पूरा प्रश्न को दोबारा पढ़ें। हम आपको वक्त दे देंगे तो भर रात लग जाएगा क्वेश्चन बताने में, तो फिर आप कैसे आगे बढ़िएगा? बात समझ रहे हैं ना? ये क्वेश्चन सुबह में हो जाता है, टेस्ट क्वेश्चन तो पहले आपके पास आ जाता है। अब हम आपको ये क्वेश्चन बनाने का आपको हम वक्त दें और आपके वक्त का इंतज़ार करें तो बहुत रात हो जाएगी, और फिर सर के पास तो इतना समय नहीं है, और फिर मज़ा भी नहीं आएगा, ठीक ना। <clears throat> अब देखें यहाँ पर लॉर्ड क्लाइव की बात करते हैं तो भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन माना गया? लॉर्ड क्लाइव, याद रहेगा। और <coughs> कर्नल सलीमन के समय में अठारह सौ तीस, लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय में कर्नल सलीमन ने 1830 ईस्वी में ठगी प्रथा को, ठगी प्रथा को समाप्त किया था, समाप्त किया था। आपको मालूम है? आपको मालूम है ये जो ये मुस्कुराता हुआ जो चेहरा आप देख रहे हैं ना, ये फीवर से जूझ रहा है और एक लाइन बोलने के बाद सोचना पड़ रहा है कि दोबारा लाइन हम बोल पाएंगे कि नहीं बोल पाएंगे। ये शहंशाह बड़ी कष्ट में भी जी रहा है। आप हमारे जवान हैं, अगर आप हमें महसूस नहीं कर पाएंगे तो फिर दुनिया वाला से हमको कोई उम्मीद है भी नहीं। बात समझ के इतने बीमार हैं, बहुत ज़्यादा बीमार हैं, हमें ना बोलने की इच्छा होती है ना कुछ की बात। आप, आपका क्लास था इसलिए हम क्लास ले भी रहे हैं, बात समझ गए, इसलिए ले पा रहे हैं। हमारी ताकत तो आप ही लोग हैं, हमारी ताकत तो आप ही लोग हैं, और बाकी लोग तो हमसे स्वार्थ से जुड़े हुए हैं। बाकी लोग हमसे स्वार्थ से जुड़े हुए हैं, हम हमसे किसी को मतलब नहीं, कहीं ना कहीं स्वार्थ से जुड़ा हुआ है, लेकिन जवान हमसे स्वार्थ से नहीं जुड़ा हुआ है। तो इस दर्द को महसूस, इस दर्द का इस दर्द को कौन महसूस करेगा? आप ही करेंगे ना, वरना शहंशाह ऐसे रहने वाला बात है। शहंशाह जब पढ़ाता है तो आवाज़ पाकिस्तान तक जाती है। <clears throat> अब यहाँ पर देखो लॉर्ड मिंटो, लॉर्ड मिंटो की बात करते हैं। लॉर्ड मिंटो के समय हम क्या कहते हैं? अंग्रेज लॉर्ड मिंटो के प्रतिनिधि चा, <coughs> चार्ल्स मेटकॉफ, चार्ल्स मेटकॉफ एवं रंजीत सिंह के बीच, एवं रंजीत सिंह के बीच के बीच 25 अप्रैल 1809 ईस्वी को जो संधि हुई उसे हम अमृतसर की, उसे हम अमृतसर की, उसे हम अमृतसर, उसे हम अमृतसर की संधि के नाम जानते हैं। अमृतसर की संधि के तहत अंग्रेजी राज एवं रंजीत सिंह के राज्य के बीच की सीमा सतलज, सतलज नदी को मान लिया गया। आप जो लिखते हैं सर तबीयत खराब है ना आपका, हाँ है, तो फिर क्लास क्यों ले रहे हैं? लेना पड़ता है, लेना पड़ता है। अगर क्लास नहीं लेंगे तो और तबीयत खराब हो जाएगी। यहाँ पर देखिए सत्ताईस में मुजफ्फर अहमद, एस ए डांगे, शौकत उस्मानी तथा नलिनी गुप्ता किस षड्यंत्र के लिए कैद किए गए थे? इसका सही आंसर ई होगा। तो आंसर होगा ई तो है, आंसर कानपुर षड्यंत्र। <laughs> कानपुर षड्यंत्र। और ये कानपुर षड्यंत्र कब हुआ था? 1924 ईस्वी में, 1924 ईस्वी में। काकोरी रेल डकैती कब, काकोरी षड्यंत्र कब हुआ था? काकोरी षड्यंत्र 9 अगस्त, 9 अगस्त 1925 ईस्वी को। <clears throat> ठीक है। और मेरठ 1929, चटगांव शस्त्रागार छापा 1930 ईस्वी। <clears throat> अट्ठाईस में आइए। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन थे? एम एन राय। कब? 1920, 1920 ईस्वी। ताशकंद।
याद रखना है। सर स्टेफोर्ड क्रिप्स की योजना में यह परिकल्पना थी कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत को पूर्ण स्वतंत्रता प्रदान की जानी चाहिए। बिल्कुल सही है। स्वतंत्रता प्रदान करने से पहले भारत को दो भागों में विभाजित के देना चाहिए। बिल्कुल सही है। भारत को इस शर्त के साथ गणतंत्र बना देना चाहिए कि वह राष्ट्रमंडल में शामिल नहीं होगा। यह भी सही है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? उपर्युक्त में से एक से अधिक। याद रहेगा। क्रिप्स मिशन भारत कब आया था? क्रिप्स मिशन 23 मार्च 1942 ईस्वी को भारत आया था। 23 मार्च उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को भारत आया, 23 मार्च उन्नीस सौ बयालीस। क्रिप्स मिशन को कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग, कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग दोनों ने अस्वीकार कर दिया। और महात्मा गांधी ने कहा था क्रिप्स मिशन के बारे में, यह आगे की तारीख का चेक है जिसका बैंक नष्ट होने वाला है। भारत में नारी नारी वाहिनी संगठन किस आंदोलन के समय गठित किया गया था? तेभागा आंदोलन के समय। और तेभागा आंदोलन का समय क्या माना जाता है? 1945 ईस्वी। उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी। ये आंदोलन कहाँ हुआ था? बंगाल में। उपज का कितना? उपज का दो तिहाई हिस्सा बटाईदारों को देना था। मुख्य नेता कौन था? मुख्य नेता भवन सिंह एवं कंपाराम सिंह।
पूछेगा तेभागा आंदोलन कब बंगाल में उद्देश्य क्या था? तो उपज का दो तिहाई हिस्सा बटाईदार को देना था। इसके प्रमुख नेता कौन थे? तो भवन सिंह एवं कंपाराम सिंह। बरली आंदोलन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ पैंतालीस में। कहाँ? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में कहाँ? थाने। और ये बरली आदिवासी का विद्रोह था। तेलंगाना विद्रोह 1944 से 1946 दौरान यह कई चरणों में हुआ था, इसलिए इसका एक्यूरेट डेट नहीं मिलेगा, कई चरणों में हुआ था। आइए <clears throat> देखिए, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम में किस वर्ग ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो कौन? तो मध्यम वर्ग, वीवीआई। वर्ल्ड हिस्ट्री जितने पढ़ा दिए थे उससे ज़्यादा नहीं पढ़ना है। वर्ल्ड हिस्ट्री जितने पढ़ा दिए हम, और उस वर्ल्ड हिस्ट्री से ज़्यादा नहीं पढ़ना है, समझ रहे हैं। <clears throat> अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का समय क्या है? 1775 से सत्रह सौ तिरासी ईस्वी। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का पहला युद्ध कब हुआ था? अठारह अप्रैल सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का जब बात करते हैं हम, उस समय अमेरिका में ब्रिटेन के कितने उपनिवेश थे? तेरह। तेरह उपनिवेश को आज़ादी की घोषणा कब हुई थी? चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम की समाप्ति किस संधि के तहत हुई थी? तो पेरिस की संधि। पेरिस की संधि। और ये संधि कब हुई थी? सत्रह सौ तिरासी ईस्वी को। तो अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम समय नारा क्या दिया गया था? प्रतिनिधित्व नहीं थे, प्रतिनिधित्व नहीं तो नहीं तो कर नहीं। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के नायक कौन थे? <clears throat> जॉर्ज वाशिंगटन। कौन थे? George Washington. George Washington. <clears throat> बत्तीस में अमेरिकी उपनिवेशों के प्रशासन का प्रधान कौन था? इसका सही आंसर होता है गवर्नर। देखिए यहाँ पर हितेरिया फिलाइक नामक संस्था की स्थापना हुई थी। कहाँ हुई थी? थी ओडिशा में। और इस संस्था का काम क्या था? लोगों को संगठित करना था, लोगों को संगठित करना था। <clears throat> उन्नीसवीं शताब्दी में यूरोप में राष्ट्रवाद के विकास का क्या परिणाम हुआ? तो जब राष्ट्रवाद का जब विकास होता है तो क्या होता है? राष्ट्रीय राज्यों की स्थापना हुई। किसकी? <coughs> राष्ट्रीय राज्यों की स्थापना हुई, ठीक ना।
नंबर पंचानवे पैंतीस में देखिए, जर्मनी का किस देश पर आक्रमण करने से द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हुई थी? तो पोलैंड। पोलैंड पर आक्रमण कौन किया था? हिटलर। कब किया था? उन्नीस सौ उनचालीस। उन्नीस सौ उनचालीस। जापान की बात करते हैं तो जापान को पहल द्वितीय विश्व युद्ध के समय जापान को किस नाम जाना जाता था? पीत आतंक। पीत आतंक के नाम जाना जाता था। पीत आतंक के नाम जाना जाता था। रूस कौन था? तो मित्र राष्ट्र का सदस्य था। मित्र राष्ट्र का सदस्य था रूस। छत्तीस में यूरोप पर मित्र देशों की आक्रमण मुख्य रूप से निर्देशित था। कहाँ से? एक जगह निर्देशित किया गया था, वह जगह का नाम क्या था? फ्रांसीसी तट। यहीं से आक्रमण करने का मित्र राष्ट्र ने एक जगह निर्धारित किया, उसका नाम था फ्रांसीसी तट, यानी ये तट था फ्रांस का, यहीं से आक्रमण करने की योजना मित्र राष्ट्रों ने बनाई थी। सैंतीस में हिटलर ने सोवियत संघ के किस क्षेत्र को सर्वोच्च प्राथमिकता दी थी? और इसका सही है यूक्रेन और दक्षिणी रूस। क्यों दिया था? क्योंकि ये दो जगह जो था, ये दो जगह ये कृषि के साथ साथ कृषि के साथ साथ खनिज तेल के लिए प्रसिद्ध था, खनिज तेल के लिए प्रसिद्ध था, खनिज तेल के लिए प्रसिद्ध था। और ये क्षेत्र पर हिटलर के अधिकार हो जाने थे जर्मनी को आत्मनिर्भर बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता, इसलिए। अड़तीस में ब्रिटेन में पहली रेल लाइन स्कॉट स्टॉकहोम और डार्किंगटन शहरों के बीच कब चली? अठारह सौ बीस। पूछेगा कि ब्रिटेन में, देखो यहाँ पर, ब्रिटेन में पहली रेल, पहली रेलवे लाइन कहाँ से? स्टॉकहोम और, और शहरों के बीच 1825 ईस्वी में चले, 1825 ईस्वी में चले। उनचालीस में संयुक्त राष्ट्र संघ की किस सम्मेलन का सफल परिणाम था? सैन फ्रांसिस्को। संयुक्त राष्ट्र संघ के किस सम्मेलन का? सैन फ्रांसिस्को। और यह संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर, 24 अक्टूबर 1945। जिस समय स्थापना हुई थी संयुक्त राष्ट्र संघ में कुल कितने सदस्य थे? इक्यावन सदस्य। वर्तमान समय में कितने? एक सौ तिरानवे सदस्य। संयुक्त राष्ट्र संघ के सबसे नवीनतम सदस्य देश कौन है? दक्षिणी सूडान। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? <clears throat> न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क में कहाँ? मैनहट्टन द्वीप पर। क्या मंजिला है? उनचालीस मंजिला। कितने एकड़ जमीन पर? सत्रह एकड़ जमीन पर। सत्रह एकड़ जमीन ये दान में कौन दिया था? जॉन डी रॉकफेलर ने जाने। जब तुम मेरे साथ हो ना, हमें कोई नहीं मार सकता है। किसी युद्ध में किसी योद्धा में इतनी ताकत नहीं कि शहंशाह को मूर्छित कर दे। बशर्ते शर्त एक है, तुम मेरा सिर्फ हाथ कभी नहीं छोड़ना और प्लेटफॉर्म की सरजमी की जवानी हमेशा बरकरार रहे, तो शहंशाह को मार गिराना असंभव है। मैंने कितने नेपोलियन को देखा, कितने आए और गए, शहंशाह को कोई नहीं कुछ बिगाड़ पाया। नरोत्तम सिंहानुक कहाँ के शासक थे? इसका सही आंसर है वो कंबोडिया। जवान आज नहीं लग रहा था आज ये मिशन में हम सफल हो पाएंगे, क्योंकि हम बुखार से जूझ रहे हैं और फिर भी हम आए और पढ़ाना शुरू किए। एक एक प्रश्न से लड़ते गए और प्रश्न ध्वस्त होता चला गया और हम आगे बढ़ते गए और आज हुआ कि चालीस प्रश्न आपके सामने आ गया। चालीस प्रश्न का इतिहास का चालीस प्रश्न बहुत मायने रखता है और चार ऑप्शन डिस्कशन करना। खैर वो आप लोगों की मोहब्बत थी जो हम इस जंग को जीत पाए। आपसे हमें इतनी मोहब्बत मिली मेरे जवान, आपसे हमें इतनी मोहब्बत मिली, ये मेरा हक नहीं तकदीर है। जवान हम दिल्ली में पढ़ाए, रांची में पढ़ाए, पटना में भी तो पढ़ा रहे हैं, जहाँ भी पढ़ाए हमारे जवान ने हमें अपने पलकों पर रखा। आप ही हैं जो हमें टीचर से स्टार बनाया, स्टार से सुपर स्टार बनाया, सुपर स्टार से शहंशाह बनाया। अगर आप नहीं होते तो शहंशाह नहीं होता। सही में हमें आपसे मोहब्बत है रे, आपसे इतनी मोहब्बत मिली, ये मेरी हक नहीं तकदीर है।
मुझे इसका गम नहीं कब बदल जाएगा ये जमाना, मुझे इसका गम नहीं कब बदल जाएगा ये जमाना, मेरी जिंदगी है तुमसे कहीं तुम ना बदल जाना, कहीं तुम ना बदल जाना। मेरे जवान, जिंदगी छोटी नहीं होती, लोग देर से जीना ही शुरू करते हैं, जब तक रास्ते समझ में आते जवान लौटने का वक्त हो जाता है। बस यही जिंदगी है। चलते हैं, सबा खैर।